हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Finally Akola DCC bank clerk का मेरा इंटरव्यू हो चुका है। 2 दिसंबर 2021 को मेरा इंटरव्यू था। कल रात को ही मैं घर आ गया था। तो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा कि किस तरीके से मेरा इंटरव्यू हुआ। ये जो है मेरे लाइफ का Worst Experience रहा है। तो आज की वीडियो में आपको सब कुछ क्लियर करने वाला हूँ, किस तरीके से इंटरव्यू था, क्या क्या हुआ, सब कुछ पूरा जीरो से लेके पूरा लास्ट तक आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो इसलिए पूरा एंड तक देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ से सीखने को मिलेंगी। ओके, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्टार्टिंग से। आ, मैंने टिकट वगैरह बुक किया इसकी अपने एरिया से, जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ वहाँ से टिकट बुक किया तत्काल में, एक दिन पहले ही। उसके बाद मैं बैठा और गया। करीबन रात को 9 बजे के आसपास मैं कहाँ पहुँचा, अकोला पहुँचा, ठीक है। जैसे ही 9 बजे के आसपास मैं अकोला पहुँचा, वहाँ से निकला और मैंने होटल वहीं से बुक किया था। आ, पास का ही था, रेलवे स्टेशन के 1 किलोमीटर दूर के रेंज पे था वो होटल। तो उसी को होटल में मैंने बुक कर दिया था, पेमेंट वगैरह सब कुछ कर दिया था। ओके, तो ऑटो वाले से पूछा मैंने कि वहाँ तक कैसे जाओगे, आ, तो उन्होंने बोला कि 100 रुपये लगेंगे। 1 किलोमीटर दूर था, 100 रुपये। मैंने बोला 100 से नहीं होता भैया, पचास साठ पचास में जाना होगा तो चलो। तो उन्होंने फिर भी 60 रुपये लिया मेरे से और वहाँ तक मेरे को छोड़ के दिया। अब जो एरिया था जहाँ पे मुझे उन्होंने छोड़ा वो था मालीपुरा, ठीक है। मालीपुरा एरिया में मेरा होटल था, वहीं पे मैं रुका था। तो उस एरिया में उन्होंने उन्होंने मुझे छोड़ा, बट होटल का नाम उनको भी पता नहीं था, तो इसलिए उन्होंने उन्होंने मुझे जो है आधे रास्ते में ही छोड़ दिया था। तो मैं गूगल मैप ओपन करके मैं अपना जा रहा था पैदल पैदल, ठीक है। तो जैसे ही मैं आधे रास्ते तक गया तो एक जगह मुझे मतलब साइड में एक लेडीज़ दिखी, उन्होंने मुझे रोका, मतलब उन्होंने मुझे रोका, मैं रुक गया। उन्होंने मैंने मैंने बोला क्या हुआ, क्या क्या चाहिए, क्या हो गया। तो वो जो लेडीज़ थी वो मेरे से पैसे मांग रही थी और मुझे बुला रही थी। ओके, वो मुझे पैसे मांग रही थी, मुझे बुला रही थी, मतलब समझ रहे हो आप। तो मुझे एकदम से अजीब सा लगा, मतलब पैसे क्यों मांग रही है, मतलब ये ये जो समझ रहे हो ना आप, I think आप समझ रहे होंगे, वो प्रोस्टिट्यूशन का वर्क कर रही थी वहाँ पे, ठीक है। बाद में मुझे समझ में आया, मैंने मतलब पहली बार ऐसा मेरा एक्सपीरियंस रहा, पहली बार ऐसा कभी कुछ हुआ मेरे साथ कि ऐसा मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी होगा करके। तो फिर मैंने बोला कहाँ के कहाँ आ गया मैं, ये कहाँ आ गया मैं। फिर मैं आगे निकल गया, मैंने बोला यार अब कैसे करूँ, वहाँ पे वहाँ से वापस जाऊँगा बोल रहा था, बट वहाँ पे कोई सुविधा नहीं थी, ऑटो वोटो कुछ नहीं। 9 बजे के बाद वो एरिया इतना सुनसान हो जाता है पूछो मत, मतलब ख़तरनाक एरिया था वो, अकोला का मालीपुरा एरिया। ओके, उसके बाद मैं जैसे तैसे मैंने क्योंकि पेमेंट कर दिया था, अब वापस आने से कोई तो मतलब नहीं था। मैंने बोला अब जाने दो, जैसे तैसे रात निकल जाएगी, कल सुबह होके अपन निकल जाएंगे, ठीक है। तो फिर आ, मैं जैसे जैसे तैसे गया वहाँ पे और होटल फिर मिल गया मेरे को, ओनर से बात वगैरह किया। फिर मैंने ओनर को सब कुछ बताया कि इस तरीके से चीज़ें हुआ, तो बोले नए जो बंदे होते हैं, नए जो बंदे होते हैं उनको देख के ऐसे ही ये लोग करते हैं। मैंने बोला हमारे एरिया में तो इस तरीके से होता नहीं कभी, हाँ आप कितने भी बजे आ जाओ, 10 12 11 1 बजे तक कुछ भी आ जाओ, हमारे एरिया में तो ऐसा कभी होता ही नहीं इस तरीके से।
कभी आपको कोई दिक्कत ही नहीं होगी। तो वो वो एरिया इतना सुनसान था, मतलब काफ़ी डर लग रहा था वहाँ पे, पूरा मतलब अलग ही टाइप का एरिया लग रहा था वो, एकदम नक्सलाइट टाइप एरिया, या मतलब आप बोल लो जहाँ जो गुंडे वगैरह होते टीवी में कैसे दिखाते हैं वैसा वैसा सेम वैसा लग रहा था वहाँ पे, एकदम सुनसान एरिया, कोई किसी की आवाज़ नहीं, पूरा मतलब एकदम खतरनाक एरिया टाइप लग रहा था वो। ओके, उसके बाद जैसे तैसे मैं गया और जो भी था चेक इन वगैरह प्रोसेस मैंने किया और वहाँ पे मैं रुका। ओके, फिर मैं सोचने लगा यार कैसे लोग यहाँ पे रहते हैं, मतलब कैसे अपने बच्चों को रखते हैं इस तरीके की जगह में, वो सब चीज़ें हुआ। उसके बाद हमारे एरिया से ही एक बंदा आया, ठीक है, बंदा आया और वो मतलब इतना डरा हुआ था वो बंदा। मैंने बोला क्या हो गया, तू तो हमारे एरिया का है, तू वो भी सेम ट्रेन से आया था बट ऑटो से नहीं आया था, किसी और चीज़ से आया था। तो बोले कि मैं आ, किसी एक बंदे के साथ आया और मुझे बहुत डर लग रहा था कि ये बंदा कहीं मुझे कोई और लेके जा ना जाए, मतलब इस तरीके से उसको लग रहा था, इतना डर लग रहा था। मतलब मैंने बोला यार हमारे इधर तो इस तरीके से कुछ होता नहीं, ये क्या हो रहा है, कहाँ के कहाँ आ गए हम, मतलब वो भी पूरा डरा हुआ था जब वो आया था। ओके, तो मैंने उसको बोला तू टेंशन मत ले, हम दोनों हैं, कल सुबह जल्दी निकल जाएंगे यहाँ से। ओके, फिर रात को एक और बंदा आया, अपने एरिया का ही था और वो दूसरी ट्रेन से आया होगा। तो हम तीन लोग थे ऐसे मिला के, और फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि ऐसे ऐसे, मतलब वहाँ जब मैं रुका था जहाँ जिस होटल में, तो हम दोनों तीनों मतलब वो जो डोरमेंसी वाला होता है ना होटल, उसमें रुका था मैं। ओके, जैसा वो हॉस्टल में देखा होगा अपने बेड के ऊपर बेड ऐसे इस तरीके से रहता है, तो बैचलर वालों के लिए, ठीक है। तो हम तीनों लोग थे, तो हमने डिसाइड किया कि देखो भाई एक दूसरे का सामान वगैरह देखना और सब कुछ अच्छे से रहना, ठीक है। तो सब मतलब एक दूसरे का सब लोग हम लोग ध्यान रख रहे थे। उसके बाद ये सब चीज़ें हुआ। फिर रात को हम लोग जैसे तैसे आ, सो गए। तो सुबह हम लोग उठे और हमने मतलब ऑटो वगैरह बनाए, वहाँ से सीधा डेढ़ सौ रुपये लिया था शायद ऑटो वाले ने। ओके, उसके बाद हम लोग कहाँ गए, सीधा वहाँ पे गए जहाँ पे इंटरव्यू होने वाला था, वहाँ पे हम लोग गए। अब इंटरव्यू की बताता हूँ वहाँ पे हुआ क्या एक्चुअली में। जैसे हम लोग गए तो वहाँ पे हमको जो है बैठाला गया, वहाँ पे पूरे बहुत सारे लोग थे, बैठाला गया वहाँ पे। और मैं आपको बताता हूँ वहाँ का जो एरिया था वो एकदम आउट एरिया था, जैसे वो आ, खेती की जो ये होती है ना, बंदिया बोलते हैं हमारे इधर, बंदी जो खेती की जगह होती है, एरिया जहाँ पे खेती करते हैं, तो हमारे इधर बंदी बोलते हैं। तो वो लड़की वाली बंदी नहीं, बंदिया मतलब वो आप जहाँ पे धान वगैरह लगाते हैं, ओके, खेत की जगह उसको बोलते हैं। तो उस तरीके के एरिया में वो था। ओके, मतलब कोई प्रोफेशनल नहीं, एकदम सिंपल था। अब बात की जाए वहाँ के पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो ख़तरनाक था, मतलब लग ही नहीं रहा था कि हम लोग कहीं इंटरव्यू देने के लिए आए हैं। वॉशरूम की अगर मैं बात करूँ तो वॉशरूम बहुत ही ख़राब वॉशरूम था वहाँ का, आपको मैं बता रहा हूँ। जब वॉशरूम कवर करने हम लोग गए तो वहाँ जो वहाँ से वो वाटर ये नहीं होता हो रहा था, मतलब पास नहीं हो रहा था, वहाँ के वहाँ वाटर जमा हो रहा था। आप सोचो किस तरीके से हालत थी वहाँ की। और किसी को टॉयलेट वगैरह लग गया तो वही उसकी तो हालत ही ख़राब, वो कहाँ करेगा, <laughs> एकदम हालत ही ख़राब थी वहाँ की, ढंग का मेंटेनेंस नहीं था वहाँ पे। ओके, अब ये सारी चीज़ें हुई। फिर उन्होंने क्या किया, आ, हम लोगों का सब कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया सबसे पहले।
अब थी बात क्या कि मेरे पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं था। ओके, कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं था। मैंने उनको बताया कि मैंने ट्रिपल सी के लिए अप्लाई किया है और मेरा एग्ज़ाम 9 दिसंबर 2021 को है, उसका एडमिट कार्ड भी आ गया था। तो उसका एडमिट कार्ड मैंने उनको बताया कि सर देखिए ये मेरा एडमिट कार्ड है, मेरा 9 दिसंबर को एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसके बाद मेरा सर्टिफिकेट आ जाएगा। ओके, तो ये सारी चीज़ें हुई, उन्होंने मुझे कंसिडर कर लिया उस समय, ठीक है, उन्होंने मुझे कंसिडर कर लिया। तो उसके बाद क्या हुआ, अब वहाँ पे तो हम लोग गए तो वहाँ पे कम से कम पानी पानी की तो सुविधा थी पर उतनी सही नहीं थी वो पानी, वो डब्बा रखा था बस, वहाँ से कुछ भी पियो जो करना है करो। बट ना हमको कोई बिस्किट दिया गया, ना हमको कोई चाय दिया गया, ना हमको कुछ कुछ नहीं दिया गया हमको वहाँ पे गए तो। और नीचे जो है, नीचे बैठते हम लोग दरी पे, नीचे बैठे थे हम लोग दरी पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, कोई कुर्सी वहाँ पे नहीं थी। ओके, उसके बाद जैसे तैसे हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, मतलब पूरे के पूरे उन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए, हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया। उसके बाद उन्होंने नीचे भेजा सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए और इंटरव्यू के लिए, ठीक है। तो हम लोग नीचे गए और नीचे वहाँ पे बैठे रहे। नीचे बैठे रहने के बाद वहाँ पे फिर थोड़ी देर वेट करने के बाद आ, हम लोग आए और हमारा जैसा नंबर आया, फिर मेरा नंबर आया, मेरे दोस्त लोगों का तो हो गया। मेरे दोस्त लोग जैसे ही मतलब दो नए दोस्त बन गए जैसे कि मैंने आपको बताया, तो वो लोग जैसे इंटरव्यू दे के आए तो उन्होंने उनसे मतलब इतने ख़राब क्वेश्चन जो बैंक से रिलेटेड है ही नहीं, मतलब बैंक के बाहर के क्वेश्चन पूरे के पूरे उनसे पूछे गए और उनका इंटरव्यू अच्छा नहीं गया। फिर दोनों का इंटरव्यू अच्छा नहीं गया क्योंकि वो दोनों हमारे एरिया के थे, अदर देन अकोला वाले, ठीक है। अब आपको आगे पूरा सुनना, मैं आपको क्या क्या बताने वाला हूँ अच्छे तरीके से, ठीक है। भाई मेरी बारी, मैं गया सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, पहले इंटरव्यू के पहले देना पड़ता है। तो उन्होंने मेरा नाम बुलाया, फिर मैंने बोला यस सर मैं हूँ, और फिर उन्होंने मुझे पूछा कि सब कुछ डिग्री बताइए अपनी, तो ये सब सबको सब कुछ मैंने बताया। मेरा प्लेन बीएससी था तो मैंने पूरा बता दिया ये सब सारी चीज़ें। फिर लास्ट में उन्होंने बोला कि आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है? मैंने बोला नहीं है सर। तो कंप्यूटर सर्टिफिकेट मैंडेटरी था वहाँ पे। तो सर मैं, आप देखिए मेरा एडमिट कार्ड आ गया है, मैं अपीयरिंग में हूँ, मतलब अब एग्ज़ाम देने वाला हूँ, अगले महीने मेरा सर्टिफिकेट आ जाएगा ट्रिपल सी का, ऐसा मैंने उनको बताया। तो उन्होंने फिर बोले ठीक है, बोले मैं अंदर पैनल से पूछ के आता हूँ, बोले कि क्या आपको कंसिडर किया जाए या नहीं, क्योंकि यहाँ पे कंप्यूटर सर्टिफिकेट मांगा गया है और आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है। तो वो अंदर गए पैनल के पास और पैनल से जो भी बात की उन्होंने, और फिर वापस आए। सॉरी बोलते हैं हम आपको कंसिडर नहीं कर सकते, उन्होंने क्लियरली मना कर दिया है कि आपका इंटरव्यू नहीं होगा। सो वो सुन के मुझे इतना गुस्सा आया, उस मतलब पूछो मत। मैंने बोला जब मैं एलिजिबल नहीं था तो मुझे पहले क्यों कंसिडर किए, पहले वाला जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ उसमें मुझे क्यों कंसिडर किए, तभी मुझे भगा देना था, मैं चले जाता अपने घर, है कि नहीं। ये क्या बात हुई, मतलब अंदर पैनल पूछ के क्या हुआ, मतलब क्या हो गया, अभी तक तो सब सही था, लेकिन जब उन्होंने पूछा कि तू कहाँ का है, मतलब किस एरिया का है रहने वाला, तो मैंने अपना बताया। तो मैंने उस एरिया का नाम जैसे ही बताया, उन्होंने बोला कि नहीं कंसिडर नहीं कर सकते।
तो ये सारी चीज़ें हुई। अब ये क्यों हुई मैं वो आपको बताता हूँ, इसका रीज़न, ठीक है, अलग अलग रीज़न है। अब बात करते हैं अकोला वाले लोगों के लिए, मतलब जो अकोला वाले स्टूडेंट है, जो अकोला का इंटरव्यू देने वाले थे और बाहर के इंटरव्यू देने वाले, ओके, डिफरेंस बताता हूँ मैं क्या हुआ। अकोला वाले जो बंदे थे उनको कचौरी दी गई खाने के लिए, ओके, उनका इंटरव्यू सबसे लास्ट में हुआ। सबसे पहले तो हम लोगों का इंटरव्यू हुआ और हमको भगा दिया गया, और लास्ट में जब उनका इंटरव्यू हुआ, जब मैंने सुना, जब उन्होंने एक्सपीरियंस शेयर किया अपना अकोला वालों ने, तब मैंने सुना, तब मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो उनका क्या हुआ, उनके इंटरव्यू से पहले उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के पहले कचौरी दी गई, मतलब खाने के लिए, खाने के लिए और चाय दी गई, ठीक है, कचौरी दी गई और चाय दी गई खाने के लिए। सो उसके बाद मुझे लगा कि मतलब डिफरेंस क्या है हम में और अकोला वालों में, मतलब हम भी तो एग्ज़ाम क्वालिफाई करके आए हैं ना, तो हमको भी थोड़ा सा कुछ मिलना चाहिए खाने के लिए, हमको पहले मिलना चाहिए, आ, कुछ तो मिलना चाहिए ऐसा, इस तरीके से चाय बिस्किट जो भी है, पर ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन उनको मिला, ओके, उनको मिला। और बात की जाए क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन उनको बहुत सारे इजी क्वेश्चन पूछे, मतलब अपने बारे में बताओ, introduce introduce yourself, okay, bank क्या करता है, बैंक के प्रेसिडेंट का नाम क्या है, वाइस प्रेसिडेंट का नाम क्या है, बैंक कैसे प्रॉफिट कमाता है, पूरे बैंकिंग के क्वेश्चन उनको, पूरे बैंकिंग क्वेश्चन उनको, मतलब देख रहे हो आप पार्सलिटी कैसी होती है। इसमें मुझे समझ में आया कि यार ये लोग हमसे पार्सलिटी कर रहे हैं। उसी समय समझ में आ गया था कि मतलब कंप्यूटर सर्टिफिकेट के लिए मुझे डिस्क्वालीफाइड कैसे कर सकते हैं, मुझे कंप्यूटर के लिए, मतलब मैं तो एग्ज़ाम दे के आया हूँ ना, पास करके आया हूँ ना, कंप्यूटर तो मेरे को आता ही होगा ना कहीं ना कहीं, और वो भी मैं एग्ज़ाम देने वाला हूँ, सर्टिफिकेट अगले महीने आने वाला है, फिर भी मुझे जो है कंसिडर नहीं किया गया, मतलब समझ रहे हो बात। और जो बंदे अकोला के थे उनको बाकायदा बाइक दिया गया, बाकायदा बाइक दिया गया लाने के लिए अपने डॉक्यूमेंट्स घर से। और हमारा जो बंदा था उसका एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं था, जेरोक्स नहीं थी उसकी, तो उसको कोई बाइक का नामो निशान नहीं। वो बंदा ऑटो से गया, ऑटो से आया, सब कुछ किया। उसके बाद उन्होंने बोले कि हमको क्यों नहीं बोला, सर आपने ही तो बताए थे जाने के लिए, कहाँ जेरोक्स लाने के लिए, तो आप उस समय भी तो दे सकते थे ना बाइक। बाद में आने के बाद बोलते कि हमको क्यों नहीं मांगा। तो उस समय बहुत बुरा लगा ये सब सारी चीज़ें देख के कि पार्सलिटी क्यों हो रही है भाई, यहाँ पे तो सबको समान अधिकार देना चाहिए, एक के साथ अलग व्यवहार, दूसरे के साथ अलग व्यवहार। तो मुझे वो सब चीज़ें पसंद नहीं आया। फिर मेरे दोस्तों लोगों ने बोला कि तूने मतलब अप्रोच क्यों नहीं किया, थोड़ा सा आ, बोला क्यों नहीं उनको कि मेरा इंटरव्यू ले लो जी सर जी ऐसा। मैंने बोला ये मुझे मुझसे नहीं होगा, बोला ये तेल लगाना तेल मालिश करना क्या है, तो किसी को दस हज़ार रुपये के लिए मैं इतना ये नहीं गिर सकता, बोला कि मैं इतना ये करूँ करके रिक्वेस्ट करूँ उनसे करके।
क्योंकि उनको पता था कि मैं क्वालिफाइड हूँ, कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है। मतलब क्या, मतलब अगर किसी बंदे के, मेरा पास अगर कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी होता तब भी वो मुझे डिस-, मतलब डिस्क्वालीफाइड ही करते इंटरव्यू के लिए। क्यों? क्योंकि वो लोग बोल रहे थे कि जब जिस समय हमारा notification आया हुआ है उसी समय के पहले का कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना, अभी की उसकी कोई वैल्यू नहीं है। समझ रहे हो? मतलब डिग्री से ज़्यादा कंप्यूटर सर्टिफिकेट ज़रूरी हो गया उनके लिए, और वहाँ पे ढंग के कोई कंप्यूटर नहीं थे उनके इस पास कोई। तो दोस्तों इस तरीके से चीज़ें होती है। मुझे काफ़ी बुरा लगा जब अकोला वाले बंदे हमारे ग्रुप में थे, उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसा हुआ उनके साथ, तो अलग से एकदम बहुत बुरी वाली फीलिंग आई कि ये क्या हुआ करके। तो ये जितने भी कोऑपरेटिव बैंक होते हैं दोस्तों, बिल्कुल भी इनका एग्जामिनेशन मत दीजिएगा। मुझे इससे अच्छा तो IBPS लगा, IBPS clerk, जिनके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है उनको बेचारे वो लोग टाइम देते हैं कि आप इतने दिन में कर लो करके। ओके, सबसे अच्छी बात लगी मुझे IBPS की कि उसमें टाइम देते हैं वो लोग कुछ भी सीखने के लिए। मतलब अगर किसी को लैंग्वेज नहीं आती उस स्टेट की तो वो लैंग्वेज वो सीख सकता है, उसके लिए टाइम भी देते हैं, बट निकालते नहीं है। और यहाँ पे कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है, जाइए सर आपका कुछ नहीं हो सकता। ओके, तो ये सारी चीज़ें हुई तो बहुत ही बेकार लगा मुझे। मैं बोला यार किस बैंक की तैयारी कर रहा था मैं, किस बैंक की एग्ज़ाम देने जा रहा था, जिसमें सिर्फ दस हज़ार रुपये सैलरी है, और दस हज़ार के लिए आप मानोगे नहीं MBA किए वाले बंदे वहाँ पे आए थे, MBA किए वाले बं-, वाले बंदे वहाँ पे आए थे इंटरव्यू देने के लिए। मैंने बोला मेरी औकात दस हज़ार की नहीं है, मैं नहीं रहने वाला हूँ यहाँ पे। अच्छा हुआ जो हुआ अच्छा ही हुआ, फालतू वहाँ पे रहता कोई मतलब का नहीं। और अगर सिलेक्शन भी हो जाता तो मैं वहाँ नहीं जाता, क्योंकि वो सिटी मुझे काफ़ी बुरी लगी। हो सकता है जो एरिया में वहाँ पे रहा वो थोड़ा सा वैसा होगा, लेकिन बाकी सिटी नहीं होंगी, बट मेरा जो एक्सपीरियंस रहा उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये था पूरा ओवरऑल इस पूरा का पूरा एक्सपीरियंस। पार्शलिटी वहाँ पे हुई, आप पूछ सकते हो किसी से भी ग्रुप में, अगर आपका अकोला या अदर स्टेट एरिया के हो तो आप पूछ लेना दोनों में से, दोनों को कंपेयर करके कि किस तरीके से क्वेश्चन और उनसे साथ उनके साथ जो ट्रीटमेंट हुआ वो किस तरीके से हुआ, इस तरीके से आप पूछ सकते हो। ठीक है। हालांकि एक अच्छी चीज़ हुई कि मुझे वहाँ पे अच्छे दोस्त मिल गए वहाँ पे, मेरे तो कोई फ्रेंड नहीं है बट वो अच्छे दोस्त मिल गए और हम लोग काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं बैंकिंग की और सब आ, करेंगे कुछ ना कुछ आगे अच्छे तरीके से। ठीक है। तो ये सारा चीज़ें था। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी, कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो डेफिनेटली आपको इसको शेयर करना चाहिए। और आपको मैं एक टिप्स देना चाहता हूँ कि कभी भी कोऑपरेटिव बैंक के फॉर्म को अप्लाई नहीं करना है। वहाँ का वर्किंग कल्चर है बहुत ही थर्ड क्लास है, ठीक है, बहुत ही थर्ड क्लास है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि हम लोग सब अच्छे खासे वेल ड्रेस में थे, बट जो हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहे हैं और जो हमारा इंटरव्यू पैनल जो थे वो वेल ड्रेस में नहीं थे, ठीक है, वेल ड्रेस में नहीं थे। सो इस तरीके से था वहाँ पे। और वहाँ पे जो पूरा का पूरा प्रेमाइसिस था मैं उन आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि मैंने वहाँ पे शूट नहीं किया, उन्होंने मना कर दिया था। तो वो एकदम खंडर के जैसे था, जैसे गांव वगैरह में देखे होंगे आपने जो जानवरों को कैसे ये करते थे, मतलब जो किसी की खेत में कोई जानवर चले गया और उसको बंद कर देते थे ना लोग आके, वो जो जगह रहती थी उस तरीके का वो जगह हो गया, ना कोई पेंट उनको ना कोई धड़का, उसको मेंटेन किया गया उस जगह को, ठीक है। वहाँ पे पूरे पंछी वगैरह है, घोंसला बनाए हुए हैं, मस्त है वहाँ पे। तो इस तरीके से था पूरा का पूरा मेरा एक्सपीरियंस, कोई दिक्कत नहीं है। आगे काफ़ी सारे एग्ज़ाम आने वाले हैं, उनको हम फोड़ेंगे, उनको हम अचीव करेंगे। ओके, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, बाय बाय।